Hello everyone, welcome to my YouTube channel exam study zone. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जिन नंबर्स के लास्ट में 5 आता हो आप उनका square कैसे कर सकते हैं, वो भी चुटकियों में। तो आइए देख लेते हैं कि कैसे करना है। सबसे पहले देख लेते हैं 15 का होल square. तो 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, तो सबसे पहले हम ये लिख देंगे और उसके बाद 1 है, यानी कि यहाँ पे जो भी नंबर होगा उसको उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि 1 का अगला नंबर क्या है 2, तो 1 इंटू टू इक्वल्स टू 2। तो यहाँ पर लिख दिया फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये जो आ गया, और 1 को उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया यानी कि 2। तो इस तरीके से एक बार और देख लीजिए, 15 का होल square हमें करना है। तो इसके लिए हमने क्या किया, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव और 1 को उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया यानी कि 2। तो इसी तरीके से हमें बाकी के भी कर लेने हैं, बहुत ईजी है। 25 का होल square की बात करें तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और 2 को उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया यानी कि 3 से, टू थ्री ज़ा सिक्स। सेम इसी तरीके से 35 का होल square हो जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। सिमिलरली 45 का होल square फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। सिमिलरली फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव इंटू सिक्स थर्टी। तो ये हो गया 55 का होल square. सिमिलरली नेक्स्ट नंबर का भी हम कर लेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। सिमिलरली फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड सेवन से अगला नंबर क्या है 8 है, seven into eight equals to five six two five हमारा आ गया।
8 को उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया यानी कि eight into nine equals to seventy two. Same five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, नाइन को उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया यानी कि नाइन इंटू टेन नाइन्टी।
अब 105 का होल square देखिए, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हमने लिख लिया, 10 के बाद क्या आता है 11 आता है ना, तो 10 इंटू इलेवन हम कर देंगे तो ये आ जाएगा 110। तो इस तरीके के नंबर्स का होल square करने में बस दो बातों का ध्यान रखना है कि लास्ट में 5 है तो 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव लिख देंगे और जो पहला नंबर है उसको उसके अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे कि अगर 2 है तो उसका अगला नंबर हो गया 3, तो 2 इंटू थ्री। तो इस तरीके से आप बहुत ईजी वे में इन सबके होल स्क्वायर्स निकाल सकते हैं। Thanks for watching friends and have a good day.